नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्ण कुमार शर्मा अपने YouTube channel ABHINAV CHEMISTRY POINT में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो वीडियो मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं वो खास महत्वपूर्ण है, जो आने वाली व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2020 या 2021, क्योंकि प्रक्रिया अधीन है भर्ती और मेरे को जहां तक विश्वास है, मेरा अनुमान है, पूर्व अनुमान है कि आने वाली जो नई व्याख्याता भर्ती परीक्षा है वो या तो दिसंबर मंथ के लास्ट में या जनवरी के जो है लास्ट फर्स्ट वीक में आने की संभावना, ऐसा मुझे लग रहा है दोस्तों। बाकी तो जो सरकार के हाथ में है सब कुछ, वो कब भर्ती निकालती है। दोस्तों, राजस्थान लोक सेवा आयोग ने लगभग सभी परिणाम जारी कर दिए हैं एग्रीकल्चर और, अ, कृषि विज्ञान को, अ, एग्रीकल्चर और जीव विज्ञान को छोड़कर सभी परिणाम जो है आयोग ने लगभग जारी कर दिए हैं। अब इनमें से कुछ कैंडिडेट्स सेलेक्ट हुए हैं, कुछ जो हैं प्रोविजनली नहीं हुए, और या बाकी जो भी लोग हैं जो आने वाली व्याख्याता भर्ती परीक्षा की तैयारी करेंगे उन लोगों के लिए विशेषकर ये वीडियो मेरा जो है अति महत्वपूर्ण है। मेरे पास में निरंतर ये कमेंट्स आ रहे हैं कि सर हम नई स्कूल व्याख्याता भर्ती की तैयारी कैसे करें। तो दोस्तों, मैं दो वीडियो इससे संबंधित मैं तैयार करूंगा आप लोगों के लिए। एक मेरा वीडियो जो होगा वो सामान्य पेपर के लिए होगा और दूसरा जो मेरा वीडियो होगा वो केमिस्ट्री के लिए होगा, क्योंकि मैं केमिस्ट्री विषय से हूँ और केमिस्ट्री विषय में मैंने सफलता प्राप्त करी है। तो मेरा सामान्य विषय का सामान्य पेपर की तैयारी हम किस प्रकार से करें, सामान्य पेपर का अध्ययन हम जो है किस प्रकार से करें, इसको देखकर दोस्तों ये वीडियो मैंने आप लोगों के लिए तैयार किया है। ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए अति महत्वपूर्ण होगा। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, इस वीडियो के देखने के बाद में आपका तरी-, तैयारी करने का जो तरीका है वो तैयारी करने का तरीका जो है थोड़ा चेंज हो जाएगा। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, हमें ये मालूम पड़ जाएगा कि हमें किस प्रकार से प्रथम प्रश्न पत्र की तैयारी करनी चाहिए। तो इस चीज़ को लेकर दोस्तों मैं एक, अ, अ, बात मैं कहना चाहूँगा आप लोगों से कि पहले तो इस वीडियो को आप पूरा देखें, और दूसरी बात, जिन लोगों ने जो नए कैंडिडेट्स हैं मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, उनसे मेरा निवेदन है कि आप इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करके नोटिफिकेशन जारी कर लें, ताकि आपको समय-समय पर मेरे जो आने वाले वीडियो होंगे स्कूल लेक्चरर, नई स्कूल लेक्चरर और जो रीट भर्ती परीक्षा से संबंधित जो भी नोटिफिकेशन है वो आप लोगों को समय-समय पर मिल जाएंगे।
तो दोस्तों बात करते हैं आज हम सामान्य पेपर की, कि सामान्य पेपर की तैयारी हमें किस प्रकार से करनी चाहिए और उस पेपर की तैयारी हमें किस हिसाब से हमको करनी चाहिए। दोस्तों मैं एक बात बता देता हूँ कि जो भी अभ्यर्थी, जो भी अभ्यर्थी व्याख्याता की तैयारी में लगे हुए हैं वो बड़े उत्साहित होते हैं हमेशा। मैं भी उत्साहित था क्योंकि सभी लोगों को क्या लगता है कि मेरा सब्जेक्ट बहुत स्ट्रांग है, मेरा सब्जेक्ट जो है बड़ा मजबूत है, मैं ये सब चीज़ें क्लियर कर लूँगा और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। जब हम व्याख्याता भर्ती परीक्षा के लिए सोचते हैं तो हमारे मन के अंदर ये उद्गार आते हैं कि मेरा सब्जेक्ट तो बहुत टॉप है, मेरा सब्जेक्ट तो बहुत, मैं तो मेरे सब्जेक्ट का शहंशाह हूँ, मेरा सिलेक्शन कौन रोक सकता है। लेकिन मैं मित्रों एक चीज़ आप लोगों को क्लियर करना चाहूँगा कि सब्जेक्ट सभी के अच्छे होते हैं, सब्जेक्ट में सभी धुरंधर होते हैं, अपने अपने सब्जेक्ट के सब माहिर होते हैं दोस्तों। इसीलिए व्याख्याता भर्ती जो होती है वो सरल भी होती है, बजाय कि और छोटे कंपटीशनों के रीट, पटवारी, सेकंड ग्रेड, इन कंपटीशनों से सरल है व्याख्याता की तैयारी करना। उसका रीज़न एक ही सब्जेक्ट पढ़ना पड़ता है। जैसे केमिस्ट्री वाले को केमिस्ट्री पढ़ना पड़ेगा, फिजिक्स वाले को फिजिक्स ही पढ़ना पड़ेगा, मैथ वाले को मैथ ही पढ़ना पड़ेगा। तो हमें इसको ईजी जो लेते हैं हम किस हिसाब से लेते हैं कि हमें एक ही सब्जेक्ट पढ़ना पड़ेगा, और इसलिए हम जो है बेफिक्र हो जाते हैं थोड़े से कि नहीं। जबकि हकीकत में आप लोगों को बता देता हूं दोस्तों कि आप लोगों की जो सिलेक्शन है इस भर्ती में, व्याख्याता भर्ती में जो सिलेक्शन है उसमें जो मेन रोल यानी लीड रोल जो अदा करता है वो करता है दोस्तों सामान्य प्रश्न पत्र। सामान्य जानकारी वाला जो प्रथम प्रश्न पत्र होता है उसमें ये रोल महत्वपूर्ण अदा करता है। कैसे अदा करता है मैं एक एग्जाम्पल बताता हूँ आपको दोस्तों। मैं 2015 में बहुत ज़बरदस्त तैयारी करी थी मैंने, और मेरे जो सेकंड पेपर था उस सेकंड पेपर में टोटल नंबर ऑफ मार्क्स थे 178। बट दोस्तों फर्स्ट पेपर, और जिस बंदे के 178 मार्क्स थे वो बंदा आज व्याख्याता भी है, यानी 172 मार्क्स भी थे जिसके 2015 में, उसका भी व्याख्याता भर्ती में चयन हुआ है। लेकिन चक्कर क्या पड़ा कि जीके वाले पेपर के अंदर, मतलब सामान्य ज्ञान या सामान्य स्टडीज वाले पेपर के अंदर मेरे से 27 क्वेश्चन ही सही बैठे दोस्तों। और यही कारण रहा कि मैं आज से 4 साल पहले लेक्चरर बन गया होता, वो आज नहीं बन पाया। क्यों? क्योंकि मेरे दिमाग में एक चीज़ चलती थी कि केमिस्ट्री ही सब कुछ है, जिसकी केमिस्ट्री बढ़िया है, मेरी जितनी केमिस्ट्री किसी को नहीं आती, मैं केमिस्ट्री का शहंशाह हूँ, मैं केमिस्ट्री का धुरंधर हूँ, ऐसा मैं सोचता था। और ये सोच मेरी जो है वो गलत थी दोस्तों। और कई बच्चे जो हैं ये सोच रहे होंगे कि नहीं मेरी ज्योग्राफी बहुत अच्छी है, मेरी पॉलिटिकल साइंस बहुत अच्छी है और मुझे जो है अगली व्याख्याता में चयन होने से कोई नहीं रोक सकता। वो गलत सोच रहे हैं दोस्तों ऐसा। जब तक आपका जनरल जीके और सामान्य स्टडीज़ वाला पेपर स्ट्रांग नहीं होगा दोस्तों, मैं गारंटी के साथ आपको कहता हूं कि आपका सिलेक्शन संभव नहीं है। किसी भी हालत में आप सिलेक्शन नहीं करवा सकते हैं।
तो सिलेक्शंस के लिए मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है जीके वाले पेपर को भी आप लोग जो हैं क्या करें, स्ट्रॉन्ग करें, मजबूत करें। और वो कैसे करेंगे उसके लिए मैं आप लोगों को इस वीडियो में आगे का तरीका बता रहा हूँ। देखिए दोस्तों, हमारा जो जीके वाला पेपर है और और एक कंपटीशन के जो जीके वाले पेपर है उसमें डिफरेंट है। हमारा जीके वाला पेपर जो है एसएससी लेवल का पेपर है एक तरीके से, हालांकि थोड़ा सा क्वेश्चन का टाइप थोड़ा उस लेवल का नहीं है, लेकिन जो सिलेबस है वो एसएससी बैंक लेवल के जो पेपर होते हैं उस लेवल का पेपर है, जिसके अंदर आपको जो टॉपिक्स हैं उनका वेरिएशन, दुनिया भर का वेरिएशंस मिलेगा आपको। कैसे मिलेगा वेरिएशंस? जैसे आपको इस पेपर के अंदर हिस्ट्री भी पढ़नी पड़ेगी, आपको इसके अंदर पॉलिटिकल भी पढ़नी पड़ेगी, इसके अंदर आपको जो है ज्योग्राफी भी पढ़नी पड़ेगी, इसके अंदर आपको स्कूल मैनेजमेंट भी पढ़ना पड़ेगा, इसके अंदर आपको मैथमेटिक्स भी पढ़नी पड़ेगी, इसके अंदर आपको इंग्लिश भी पढ़नी पड़ेगी, इसके अंदर आपको हिंदी भी पढ़नी पड़ेगी, इसके अंदर आपको करंट भी पढ़नी पड़ेगी, ठीक है, इसके अंदर आपको करंट जीके भी पढ़नी पड़ेगी। तो there are the so many matters are exist in school lecturer first paper. मतलब जैसे जो सेकंड ग्रेड या थर्ड ग्रेड का देखें तो हमें क्या है, वेरिएशन नहीं मिलेगा, चलो ये हिस्ट्री, ये ज्योग्राफी, ये करके ये सामान्य पेपर खत्म हो गया हमारा। लेकिन जैसे सेकंड ग्रेड में सामान्य जीके, जनरल जीके आती है जनरली, बाकी ये नहीं आता। तो हमें स्कूल लेक्चरर निकालने के लिए दो चीज़ें महत्वपूर्ण है, एक तो सामान्य ज्ञान वाला पेपर स्ट्रॉन्ग कर लो और दूसरा हमारा साइकोलॉजी के जो तीस क्वेश्चन है उसको भी स्ट्रॉन्ग करो। दोस्तों यदि किसी के इन दोनों में मार्क्स अच्छे बैठ गए ना, तो मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि आपका जो चयन है, आपका जो सिलेक्शन है, वो कोई भी नहीं रोक सकता है। आपके सिलेक्शंस के लिए साइकोलॉजी प्लस सामान्य ज्ञान और सामान्य जीके, क्योंकि सब्जेक्ट में एवरेज नंबर सभी के इतने ही आते हैं दोस्तों। सब्जेक्ट के अंदर जो मार्क्स आते हैं वो लगभग उतने ही आते हैं, उसके अंदर ज़्यादा डिफरेंस किसी के बैठता नहीं है, या पाँच दस नंबर का डिफरेंस ऊपर नीचे होता है, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सिलेक्शंस के लिए जो रेस्पॉन्सिबल है वो है हमारे सामान्य ज्ञान का पेपर और दूसरा हमारा साइकोलॉजी का पेपर। तो हमें इसको कैसे तैयार करना है वो चीज़ मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। देखिए दोस्तों, करंट के लिए आप लोग जो क्या करोगे, जब भी आप करंट पढ़ने बैठो तो करंट के लिए आप लोग जो हैं हमेशा जो क्रोनोलॉजी हमारे पास में आती है उस क्रोनोलॉजी की स्टडी हमेशा रखें कंटिन्यू। आज से ही आप स्टार्ट करें इसको क्रोनोलॉजी को, क्योंकि करंट जो है उसका कोई एंड नहीं है, कोई छोर नहीं है, कोई अंत नहीं है। दूसरी बात कि डेली न्यूज़पेपर के अंदर वो न्यूज़ आप अवश्य पढ़ें जो न्यूज़ बहुत ही सीरियस है या फिर उसका जन्म जो है अभी हुआ है।
उस न्यूज़ का जन्म अभी हुआ है। जैसे मैंने अपना एक जीके का सेशन चला रखा है इसके अंदर, तो जीके के सेशन के अंदर अभी एक नासा ने एक ऑर्टिम आर्टेमिस थर्ड करके एक लॉन्च किया है, तो उस मैटर को आप जो है अपनी डायरी में नोट कर लें कि मुझे इस प्रकार से आर्टेमिस थर्ड के बारे में, अब ये आर्टेमिस थर्ड जो है किसी ना किसी एग्जाम में निश्चित रूप से आएगा, स्कूल लेक्चरर में भी निश्चित रूप से आ सकता है। तो आप क्या करोगे, इसी प्रकार से एक डायरी बना लें और जो जो आपको ऐसा लगे, क्योंकि आपको फील होने लग जाएगा धीरे धीरे कि हाँ ये क्वेश्चंस जो एग्जाम्स के अंदर आने लग जाए, आने वाला है, तो उसकी प्रिपरेशंस के लिए आप लोग जो है करंट के लिए क्रोनोलॉजी तो है ही, उसको डेली अपडेट करते रहिए। और दूसरी बात है आप अखबार का, दोस्तों मैं आप लोगों को ऑनलाइन टीचिंग की सलाह कम दूंगा कि ऑनलाइन टीचिंग आप कम रखें, कोशिश करें कि बुक्स और ये चीज़ें ज़्यादा रखें। यदि आपको लगता है कि आप बोर हो रहे हो कि यार हम उसी केस के अंदर जो है यूट्यूब और टीचिंग जो है आप लोग काम में लें। बाकी मैक्सिमम टाइम अपना जो है ऑफलाइन टीचिंग, मतलब जो बुक्स किताबों से जो टीचिंग होती है वो टीचिंग जो होती है वो ज़्यादा बेटर होती है। करंट के बाद में हम बात करते हैं दोस्तों जो हम स्कूल मैनेजमेंट। देखो दोस्तों करंट जो आती है स्कूल लेक्चरर वाले पेपर में, उसके अंदर टोटल जो क्वेश्चन होते हैं वो दस क्वेश्चन होते हैं। दस क्वेश्चन जो है करंट के होते हैं। तो वो करंट के क्वेश्चन तभी तैयार होंगे जब आप डेली अपनी जीके तैयार करेंगे, डेली अपनी करंट जो अखबार पढ़ेंगे, डेली अपना जो है क्रोनोलॉजी करेंगे, तब जाके आपके दस नंबर का क्वेश्चन सही होंगे। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, आप चाहो तो कुमार गौरव सर के वीडियोस देख सकते हैं, क्योंकि उससे बहुत बेनिफिट हुआ था मुझे लास्ट के एग्जाम्स के अंदर। कुमार गौरव के जो उत्कर्ष में पढ़ाते हैं उनके वीडियोज़ जो होते हैं बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं दोस्तों, तो आप उनके वीडियोज़ भी आप देख सकते हैं जब आपके पास में टाइम हो। वो मासिक वाला जो वीडियो बनाते हैं या फिर जो भी मतलब एक साथ वाला वीडियो बनाते हैं जिसके अंदर बहुत सारी मेन मेन चीज़ें बताते हैं वो, तो वो भी आप लोग जो है देख सकते हो। तो करंट आपको 10 क्वेश्चंस देखे जाएंगी और 10 क्वेश्चंस के लिए आप लोगों को अभी से प्रिपेयर होना पड़ेगा मित्रों। अभी से प्रिपेयर होगे तब जाके आप लोगों को सफलता जो है हाथ में लगेगी। नेक्स्ट मैं पॉइंट आप लोगों से बात करना चाहूँगा स्कूल मैनेजमेंट की। दोस्तों स्कूल मैनेजमेंट जो है इस बार मेरा बहुत अच्छा गया है, लगभग शायद एक क्वेश्चन गलत हुआ है, पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन आते हैं स्कूल मैनेजमेंट के स्कूल लेक्चरर में, दस क्वेश्चन तो आते हैं हमारे किसके करंट के, और पंद्रह क्वेश्चन जो आते हैं वो स्कूल मैनेजमेंट के आते हैं। पंद्रह में से दोस्तों मेरे फोर्टीन क्वेश्चन सही हुए हैं इसके अंदर, ठीक है। वो जो पंद्रहवां क्वेश्चन गलत हुआ है वो मेरी बेवकूफ़ी से हुई है। तो इसके लिए आप लोग जो है राठ पब्लिकेशन की एक बुक आती है, राठ पब्लिकेशन के, उसके volume first second third fourth जो करंट वॉल्यूम इस समय मिल रहा है वो आप मार्केट से खरीद लें। करंट वॉल्यूम जो है, ठीक है, वो आप मार्केट से खरीद लें। राठ पब्लिकेशन से जो है आरपीएससी जो पेपर बनाती है वो सारा पेपर जो है राठ पब्लिकेशन से मिलता है। 2015 में मेरे को राठ पब्लिकेशन की जानकारी किसी ने नहीं दी थी, नहीं दोस्तों मेरा सिलेक्शन उसी समय हो जाता। राठ पब्लिकेशन से मैक्सिमम क्वेश्चंस जो है मुझे मिले हैं दोस्तों इस बार। तो पंद्रह नंबर पंद्रह क्वेश्चंस जो है आप लोगों के स्कूल मैनेजमेंट से जो है आप लोगों के यहाँ आएंगे।
इसके बाद में मैं बात करता हूँ दोस्तों हिस्ट्री। हिस्ट्री जो है आप लोग दोस्तों या तो जो है लक्ष्य से पढ़ लें, और यदि आप लोगों के पास लक्ष्य नहीं है और नवरंग राय की बुक है तो वो भी आप लोग कर सकते हो। लक्ष्य के अंदर जो है हिस्ट्री बेटर है, बेस्ट है। और जो भी हमारे पास में मौर्य और गुप्त काल और मुग़ल काल, इनसे क्वेश्चंस जो हैं थोड़े कंपैरेटिवली कम आते हैं, बजाय कि स्वतंत्रता संग्राम वगैरह से जो है क्वेश्चंस के नंबर्स ज़्यादा ज़्यादा आते हैं। तो हिस्ट्री जो है आप लोग जो है लक्ष्य से पढ़े तो ज़्यादा बेटर रहेगा, बहुत अच्छा है। इसके बाद में हम लोग बात करते हैं दोस्तों पॉलिटिकल की। पॉलिटिकल साइंस जो है आप लोग जो है किसी भी बुक से पढ़ ले, लेकिन पॉलिटिकल यदि किसी टीचर से पढ़ोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि पॉलिटिकल साइंस जो होता है थोड़ा सा एक टेक्निकल सब्जेक्ट है, और टेक्निकल सब्जेक्ट होने की वजह से पॉलिटिकल साइंस के अंदर कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमें प्रैक्टिकली पता हो तो भी दिमाग में सेट होती है। वो थ्योरी में या किसी बुक से पढ़ोगे तो आप लोगों को उतनी क्लियर नहीं होगी। हमें सबसे इंपॉर्टेंट है हमें अनुच्छेद। तो जैसे सपोज करो उसकी कोई ट्रिक हमें कोई टीचर बता दे, जैसे मैंने आपको एक एग्जांपल बताता हूँ कि जैसे राष्ट्रपति के जो भी अनुच्छेद है राष्ट्रपति की से रिलेटेड, उसके लिए मैंने ट्रिक बना रखी है बकानीत पयोदसम। ये मेरे को किसी टीचर ने बताई थी, और बकानीत पयोदसम से आप लोग जो हैं सारी उसके अनुच्छेद जो है आप याद कर सकते हो। समय पे मैं आप लोगों को बता दूंगा। तो पॉलिटिकल साइंस किसी टीचर से पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि पॉलिटिकल साइंस के अंदर जो होती है अनुच्छेद वगैरह ये सब चीज़ें और डिस्कशन करने वाली चीज़ें ज़्यादा होती है, जिसके अंदर दिमाग का तार्किक विकास होता है। तो पॉलिटिकल साइंस कोई भी टीचर पकड़ लीजिए जो स्टैंडर्ड पॉलिटिकल पढ़ाता हो, उससे आप पॉलिटिकल जो है आप लोग जो है तैयारी कर सकते हो। ज्योग्राफी तो सभी की अच्छी होंगी, क्योंकि राजस्थान का ज्योग्राफी हर एक कंपटीशन में आता है, तो ज्योग्राफी आप आराम से कर सकते हो। दोस्तों बात करें मैथमेटिक्स की, तो मैथमेटिक्स के लिए जो है आप लोग है रामनिवास मथुरिया की बुक खरीदें। रामनिवास मथुरिया की जो बुक है उसके अंदर जो हम जो लेवल आप तो मैं बताऊं दोस्तों, रामनिवास मथुरिया की बुक के अंदर एज it is सवाल भी आरपीएससी ने जो डाले हैं कुछ, ठीक है, आरपीएससी के जो क्वेश्चन आते हैं और रामनिवास मथुरिया की किताब में आपको सवाल ऐसे कैसे मैच कर जाएंगे, ठीक है। इसका मतलब है कहीं ना कहीं रामनिवास मथुरिया और आरपीएससी का कनेक्शन है। आप देख लीजिए पिछले साल के पेपर, इस साल तो नहीं, लेकिन जो 2015 में पेपर आया था उसके अंदर एक एक क्वेश्चन था, और 2012 में भी कुछ एक क्वेश्चन था जिसके अंदर मथुरिया और आरपीएससी से जो है प्रश्न पत्र मैच किया था। तो आप उस पेपर को भी आप जो है देख सकते हैं। तो मैथमेटिक्स जो है वो आप पढ़ें। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंग्लिश। दोस्तों इंग्लिश कैसे तैयार करनी है हमें, देखिए दोस्तों इंग्लिश का मेन रूल है कि जब हम इंग्लिश पढ़ लेते हैं, रूल रेगुलेशन सारे पढ़ लेते हैं, लेकिन हमारे इंग्लिश के क्वेश्चन सही सही नहीं होते हैं। और इंग्लिश के क्वेश्चन सॉल्व होने के हम पढ़ तो लेते हैं रूल रेगुलेशंस, तो जैसे मान लो सपोज कीजिए हमको correct form of the verb के सारे रूल्स हमने पढ़ लिए, लेकिन हमारे फिर भी सवाल जो है एग्जाम्स के अंदर सही नहीं हो रहे, इसके पीछे रीजंस क्या है? तो दोस्तों इसके पीछे रीजंस क्या है, हम इंग्लिश की प्रैक्टिस नहीं करते हैं दोस्तों। तो S S C C G L की कोई भी बुक आती हो जो अपने रिलेटेड, या फिर नव अपने जो लक्ष्य की बुक है उसके में ढेरों एग्जाम्पल्स हैं। उन एग्जाम्पल्स को बार बार निकालें दोस्तों, उन एग्जाम्पल्स को आप बार बार रिपीट करें तो आप लोगों के इंग्लिश के क्वेश्चन सही होंगे। दोस्तों मेरे पाँच में से चार क्वेश्चन जो है इंग्लिश के अंदर सही हैं इस स्कूल व्याख्याता वाली भर्ती में, और उसका कारण है कि मैंने जो क्वेश्चंस होते हैं उन क्वेश्चंस के बीच में मैंने जो है काफ़ी जो है बार बार मैं इंग्लिश की प्रैक्टिस करी और उस प्रैक्टिस की वजह से जो है मेरे क्वेश्चंस जो हैं लगातार जो हैं सही होते गए। इसके बाद में हम लोग जो हम बात करते हैं वो बात करते हैं हम लोग करंट हो गया हमारा, मैनेजमेंट हो गया, पॉलिटिकल ज्योग्राफी हो गया एंड हो गया। नेक्स्ट हम जो बात करते हैं वो हिंदी के ऊपर बात करते हैं। हिंदी के लिए दोस्तों मैंने जो पढ़ा वो दक्ष पब्लिकेशन से एक बुक्स पढ़ी थी, दक्ष की जो बुक आती है तो उसके अंदर जो भी चीज़ें दी है, कंटेंट दिए हैं, वो रीट के लिए भी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण होगी और जो स्कूल लेक्चरर भर्ती परीक्षा है उसके लिए भी आप लोगों के महत्वपूर्ण है। दक्ष की लंबी चौड़ी बुक आती है दक्ष की पब्लिकेशन की, तो वो रीट के लिए लाया था मैं, लेकिन वो उसमें प्रैक्टिस एक्सरसाइज इतनी बढ़िया दी हुई है कि वो मेरे लिए जो है बहुत बेटर रही थी दोस्तों। तो आप लोग जो है दक्ष पब्लिकेशन की जो है हिंदी की एक बुक आती है रीट के लिए, यदि पुराना वॉल्यूम हो तो पुराना और नया वॉल्यूम हो तो आप नया वॉल्यूम हाँ जो है परचेज कर सकते हो, ठीक है। तो ये दोस्तों आप लोग तैयारी करें फर्स्ट पेपर की। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें थी मेरे पास में जो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर करी। आपके पास में दस क्वेश्चन जो है हिस्ट्री के आते हैं दोस्तों, पांच पॉलिटिकल के आते हैं, पांच ज्योग्राफी के आते हैं, पांच हिंदी के आते हैं, पांच इंग्लिश के आते हैं और पांच ही मैथ के क्वेश्चंस आते हैं दोस्तों। पंद्रह नंबर की स्कूल मैनेजमेंट आती है, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आप लोगों के जो है सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस जो है टोटल फर्स्ट पेपर के अंदर होते हैं। तो आप इनकी जो है बेहतर तैयारी दोस्तों आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों कभी भी ये नहीं, जब भी आप तैयारी करने बैठो तो आप कभी ये दिमाग के अंदर मत सोचना कि स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा में हिस्ट्री पॉलिटिकल ज्योग्राफी के करने से मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है दोस्तों, कभी भी पॉसिबल नहीं है। स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा में सिलेक्शन होने के लिए आपको 100 परसेंट सिलेबस करके जाना पड़ेगा प्रथम प्रश्न पत्र का। और मैं तो कहता हूँ किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन करने जाओ तो 100 प्रतिशत सिलेबस आप करके जाइए, क्योंकि कई बार क्या होता है, हम जिस टॉपिक के अंदर स्ट्रांग होते हैं, जिस टॉपिक के अंदर हम स्ट्रांग होते हैं उसके अंदर जो है हमारे से वहाँ क्वेश्चन सॉल्व हो नहीं पाता है, और जिस टॉपिक में हमको डिफिकल्टी लगती है उसका क्वेश्चन हमसे सॉल्व हो जाता है। क्वेश्चंस वहाँ हमसे सॉल्व होंगे या नहीं होंगे वो तो वहाँ डिपेंड करेगा, लेकिन हम जब यहाँ से प्रिपरेशंस के लिए निकलें तो हमें जो है हमारा हंड्रेड परसेंट सिलेबस जो है कंप्लीट करके जाना चाहिए दोस्तों। हंड्रेड परसेंट जब आप सिलेबस करके जाएंगे तो ये मान के चलिए आपसे कुछ ईजी क्वेश्चन नहीं होंगे तो कुछ डिफ़िकल्ट क्वेश्चंस आप लोगों से हो जाएंगे। तो फर्स्ट पेपर के ऊपर आप लोग जो हैं बहुत ही अच्छी तरीके से ध्यान दें।
जो भी नोट्स जो भी चाहिए आप लोग मुझे मैसेज कीजिए, व्यक्तिगत रूप से, पर्टिकुलर रूप से फ़ोन कीजिए, मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि किस तरीके से आप लोगों को स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा की तैयारी करनी चाहिए। मेरा ये आपसे व्यक्तिगत निवेदन है कि जब भी तैयारी करने बैठे तो उसके सम, उससे संबंधित जो हैं पुराने पेपर आप जो हैं ज़रूर सॉल्व कर लें। जैसे मान लो आप सपोज करो कि हिस्ट्री को आप लोग हिस्ट्री पढ़ने जा रहे हो तो हिस्ट्री से संबंधित पहले आप ये पेपर देखिए, पेपर खंगालें। पेपर सारे आरपीएससी की साइट पे पड़े हुए हैं अब तक, जो भी चार स्कूल लेक्चरर हो चुकी है अब तक, मतलब स्कूल लेक्चरर के चार एग्जाम्स अब तक कंडक्ट हो चुके हैं। तो आप क्या करोगे, उन चारों पेपर को डाउनलोड करके और उनका प्रिंट आउट निकलवा के पहले आप उसमें जो हिस्ट्री पढ़ने जा रहे हो तो हिस्ट्री से रिलेटेड जितने क्वेश्चन हैं उनको आप अलग से कॉपी में लिख दो। चालीस क्वेश्चन होंगे, पचास या साठ क्वेश्चन होंगे चारों पेपरों को मिला के हिस्ट्री के, तो उन पचास और साठ क्वेश्चन को अपनी कॉपी में लिख लो कि हमें समय अब बहुत, अभी तो वैकेंसी आएगी फिर उसका नोटिफिकेशन आएगा। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले पेपर चारों जो व्याख्याताओं भर्ती के दो, दो हज़ार बारह, दो हज़ार तेरह, दो हज़ार सोलह और दो हज़ार बीस के जो भी पेपर हुए हैं उन सबको आप डाउनलोड कर लोगे। और डाउनलोड करके आपने सपोज करो हिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट किया, तो हिस्ट्री पढ़ना स्टार्ट किया तो आप हिस्ट्री से संबंधित जितने भी क्वेश्चन आए हैं, साठ के करीब क्वेश्चन होंगे, क्योंकि हर एक पेपर में पंद्रह क्वेश्चन हिस्ट्री के आते हैं लगभग, तो पंद्रह चौको साठ, साठ क्वेश्चंस को आप क्या करोगे, अपनी कॉपी में लिख लोगे और लिख के उसका फिर उस पे प्रश्न पत्र को पूरा साठ के साठ क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व करोगे। फिर उनको सॉल्व करने के बाद में आप हिस्ट्री चालू करोगे। जब आप पढ़ोगे तो जब आपने जो क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए थे, जो क्वेश्चंस आपने सॉल्व किए थे वो क्वेश्चंस जो हैं आप लोगों के दिमाग में अपने आप आने लग जाएगा हाँ यार ये क्वेश्चन मैंने वहाँ देखा था। तो आपको इंपॉर्टेंस मालूम पड़ जाएगी कि हमने क्या यहाँ पे क्या महत्वपूर्ण है, और आप उसको अंडरलाइन कर लोगे कि हाँ यार ऐसे क्वेश्चन जो एग्जाम, पर आपको ये मालूम पड़ जाएगा कि आरपीएससी कहाँ से किस प्रकार के क्वेश्चंस पूछ सकती है। और इसे कहते हैं दोस्तों रियल एनालिसिस। एग्जाम्स फाइट करने का रियल एनालिसिस कहते हैं। यदि इस एनालिसिस में आप सक्सेस हो गए तो सिलेक्शंस को आपका कोई रोक नहीं सकता दोस्तों। तो आप जो है ये तरीका बना के यदि पढ़ते हो, हालांकि मेहनत ज़्यादा है और थोड़ा सा समय भी ज़्यादा लगता है, लेकिन सफलता के चांस दोस्तों समय लगने से बढ़ जाते हैं आप लोगों के। तो आप जो है इस तरीके से अपना मैनेजमेंट बनाएं। मैं इस वीडियो के माध्यम से सिर्फ जो है स्कूल व्याख्याता भर्ती परीक्षा 2000 आने वाली 20 या 21 जो है उसके लिए आप लोगों को मोटिवेट करना मेरा इसका उद्देश्य था। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो जो है मेरा बहुत पसंद आया होगा और निश्चित रूप से आप जो है आप इसको लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और शेयर करेंगे। और मैं समय-समय पे आप लोगों की स्कूल नई स्कूल व्याख्याता है उसमें आप लोगों की मदद के लिए हमेशा अवेलेबल रहूँगा दोस्तों, और प्रयास करता रहूँगा हमेशा कि कोई भी मेहनत कश और मेहनती इंसान जो है सिलेक्शन से रहे नहीं। क्यों? क्योंकि मेहनत जो होती है यदि दिशा युक्त होती है तो सफलता के चांस उतने ही बढ़ जाते हैं, और यदि मेहनत यदि दिशाहीन होती है तो सफलता के चांस कम और ज़्यादा मेहनत हमारे दिमाग में पड़ जाती है। तो हाँ, हमें बहुत तेज़ी के साथ में, अच्छी मेहनत करने के साथ में हमें अपने आप पे इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मेरा नाम कृष्ण कुमार शर्मा, स्कूल व्याख्याता रसायन विज्ञान रैंक ए ट्वेंटी एट। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।